Hello friends, welcome to our new video of Vodafone Idea. तो फ्रेंड्स, बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट Vodafone Idea से रिलेटेड इस वीडियो में हम क्विकली कवर करने वाले हैं। उससे पहले रिक्वेस्ट करना चाहूँगा फ्रेंड्स, प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए ताकि आपको ऑन टाइम सारे इंपॉर्टेंट अपडेट, सारे ट्रेंडिंग शेयर्स के बारे में मिलते रहेंगे। तो फ्रेंड्स, Vodafone Idea में जो है लास्ट सिक्स मंथ मंथ्स में हमने काफ़ी अच्छा मुनाफा कमाया था, जहाँ पे 5.5 पे इसको बाय करके 16.40 के आसपास हमने जो है टारगेट्स बोले थे और वहाँ पे हमने अच्छा खासा मुनाफा कमाया था। उसके बाद बहुत से अप्स एंड डाउन्स आए, लेकिन मैंने बोला था हमें फिर से लोअर साइड पे जो है इस शेयर को बाय करने का मौका मिलेगा और आप देख सकते हो हमारे यहाँ पे स्क्रीन पे 16.80 के बाद कंटिन्यूसली गिरावट ही हमें देखने को मिल रही है। रिसेंटली एक नॉर्मल जंप हुआ, लेकिन उसके बाद भी गिरावट ही देखने को मिल रही है। तो ये गिरावट और भी ज़्यादा जो है आगे तक जारी रह सकती है एक थोड़ी मात्रा में, क्योंकि Vodafone Idea की जो फाइनेंशियल सिचुएशन है फ्रेंड्स वो इतनी बेहतर नहीं है जितनी उनको होनी चाहिए। एक अच्छे खासे अगर हम बात करेंगे पोजीशन में 5G technology के साथ पहुँचना है तो, तो उसी से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट अपडेट था। कुछ टाइम पहले हमने सुना था कि Vodafone Idea जो है उनका इक्विटी गवर्नमेंट को देने वाला है एजीआर ड्यूज और कुछ स्पेक्ट्रम फीस के चार्जेस पे करने के लिए, लेकिन उसी से रिलेटेड अपडेट क्या निकल के आया अभी रिसेंट रिपोर्ट में, वो मैं आप लोगों के साथ क्विकली यहाँ पे शेयर करता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो Vodafone Idea decide to not convert its AGR due into equity. तो अभी जो इक्विटी की तौर पे देने वाले थे गवर्नमेंट को, वो अभी नहीं देंगे। तो इसका अल्टीमेट जो है फ्रेंड्स पॉजिटिव ये होगा कि Vodafone Idea के पास जो है जो सबसे ज़्यादा बड़ा होल्डिंग प्रमोटर के ग्रुप के पास नहीं रहने वाला था, गवर्नमेंट के पास रहने वाला था, वो नहीं होगा। Vodafone Idea promoters के ग्रुप के पास ही सबसे ज़्यादा होल्डिंग रहेगा जो कि 75% होगा। लेकिन अभी जो ड्यूज उनको पे करने थे नियर बाय 17,000 करोड़ और, और भी बहुत से ड्यूज थे, वो उनको अभी पे करने वाले, पड़ने वाले हैं किसी न किसी तौर से या किसी न किसी रूप में। तो वो एक स्ट्रेस और इंक्रीज हो जाएगा Vodafone Idea के ऊपर। तो यही चीज़ मुझे थोड़ा सा निगेटिव लगता है यहाँ पे इस डिसीजन के पीछे। लेकिन इक्विटी उन्होंने बचाने की कोशिश की है पर्टिकुलरली प्रमोटर ग्रुप ने, जो कि डेफिनेटली एक कॉन्फिडेंस दर्शाता है कि यस प्रमोटर ग्रुप जो है कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंट है कि वो कहीं से उनका फंड्स मैनेज कर लेंगे, ये पॉजिटिव है। ले, लेकिन फिलहाल टाइम बीइंग Vodafone Idea का जो फाइनेंशियल स्ट्रेस है वो जारी है और उसके वजह से जो है थोड़ी बहुत गिरावट आ सकती है, ऐसा मुझे लगता है। और लॉन्ग टर्म की अगर हम बात करेंगे तो एक अच्छी खासी गिरावट एक अच्छा खासा बाइंग पोजीशन भी बना सकती है। Thank you for watching this video and please don't forget to subscribe our channel.